Hello friends, welcome back in medical discovery. तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ patient unit, ideal requirement of a patient unit. ठीक है, इसमें से क्वेश्चन आता है कंपटीशन exam के अंदर। So let's start the video. Adequate room temperature, जो पेशेंट है उसके रूम का टेम्परेचर होना चाहिए 68 से 72 डिग्री फ़ारेनहाइट और 20 से 22 degree Celsius. Adequate humidity, humidity होनी चाहिए 40 से 60%। एडुकेट एयर मूवमेंट, जो एयर है उसका मूवमेंट होना चाहिए 15 से 45 फीट पर मिनट और 1 to 3 mile per hour. Next देखते हैं तो adequate space between two bed, जो दो बेड है उनके बीच का जो स्पेस है वो लगभग 6 फीट होना चाहिए। एडुकेट साइज कॉट और बेड, बेड की साइज़ लगभग होनी चाहिए 78 इंच लॉन्ग, 38 इंच वाइड और 28 inch height from the floor. ठीक है, और सेंटीमीटर में 198, 96, 71, 198 inch long, 96 wide, 71 height. Next बात करें तो एडुकेट साइज मैट्रेस, जो मैट्रेस है उसकी साइज होनी चाहिए 190 centimetre long and 19 centimetre wide, यानी कि जो मैट्रेस है उसकी साइज 190 सेंटीमीटर लॉन्ग और 90 सेंटीमीटर वाइड होनी चाहिए। एडुकेट साइज पिलो, जो पिलो है उसकी साइज होनी चाहिए 60 सेंटीमीटर लॉन्ग, 45 सेंटीमीटर वाइड और 10 सेंटीमीटर थिक। ठीक है। एडुकेट साइज शीट, जो शीट है तो ये बेड पे उसकी साइज होनी चाहिए 108 इंच लॉन्ग, 76 इंच वाइड और 274 सेंटीमीटर लॉन्ग एंड 193 सेंटीमीटर wide. ठीक है, अब बात करते हैं एडुकेट साइज ड्रॉ सीट, जो ड्रॉ सीट है उसकी लगभग साइज होनी चाहिए 150 centimetre long and 110 centimetre wide. Adequate size pillow cover, जो पिलो है उसके ऊपर अपन कवर चढ़ाते हैं तो उस कवर की लगभग साइज होनी चाहिए 65 centimetre long and 50 centimetre wide. So ये जितने भी मैंने आपको पॉइंट बताए हैं ये पेशेंट की यूनिट से रिलेटेड है, यानी कि पेशेंट वार्ड से रिलेटेड है। ठीक है, तो ये सभी पॉइंट कंपटीशन exam में लगभग लगभग रिपीटेड होते रहते हैं।
और ये जो क्वेश्चन है ये है Fundamental of Nursing. सो दोस्तों, हमारे वीडियो को देखिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए ताकि आपके जो भी मित्रगण हैं उनको ये वीडियो मिल पाए और वो इस वीडियो का लाभ उठा सके। और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और एक इम्पोर्टेंट बात, हमने हमारा फेसबुक पेज बनाया है। उस फेसबुक पेज पे लॉगिन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, जहां पर जाइए और उस पर क्लिक कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को लाइक ज़रूर कीजिए। So thanks for watching, thank you, bye bye.